जय हिंद सभी डिफेंस पेंशनर बंधु, मुझे उम्मीद है आप आरोग्यता की ओर बढ़ रहे होंगे और इस SPARSH Pension के बारे में काफ़ी कुछ जानकारी अभी तक हासिल कर चुके होंगे। यह मेरा 14वां एपिसोड है सभी डिफेंस पेंशनर के ट्रेनिंग के लिए। यहां हम बात करेंगे कि आपकी SPARSH Pension की यात्रा किस तरह से सुगम हम कर सकते हैं। आप स्वयं इसके लिए प्रयास करना है। इस दिशा में हमने कई वीडियो बनाया है और लोगों के सलाह पर यह वीडियो एक तरह से कह सकते हैं कि इसमें सिंगल स्टेप है जहां से कि आप अपनी यात्रा स्वयं ही प्रारंभ करें और सुगम भी बनाएं। अभी तक आपने अगर SPARSH के वेबसाइट को लॉगिन नहीं किया है, क्योंकि आपको कुछ मालूम नहीं है माइग्रेशन हुआ या नहीं, तो आपको संक्षेप में मैं यहां बता दूं कि सात इंडिकेशन है जिससे आप समझ सकते हैं कि आपका माइग्रेशन हो चुका है। तो इसके कंफर्मेशन के पहला तरीका है कि आपको मंथ एंड में क्रेडिट आएगा। दूसरा है जो डियरनेस रिलीफ जो क्रेडिट हुआ है अक्टूबर महीने का 24 अक्टूबर को हुआ है। तीसरा है बैंक का जो क्रेडिट एसएमएस आते थे वो अब अलग किस्म के आएंगे, उसमें नरेशन आरबीआई का होगा, एनईएफटी का डिटेल्स होंगे। और जब पासबुक आप प्रिंट करेंगे यहां भी नरेशन आपके डिफरेंट होंगे। जब आप बैंक के स्टेटमेंट लेंगे या आईएनबी का ट्रांजैक्शन देखेंगे वो भी वहां अलग नरेशन दिखेगा। और अगर आपको दुविधा है तो टोल फ्री नंबर 1800 180 5325 पर कॉल करके आप पता कर सकते हैं। और अगर लकी है तो आपका यह नंबर लग भी जाएगा। और अंतिम जो है, जो फाइनल है, वो माइग्रेशन स्टेटस आपको कहां पता करना है, तो SPARSH portal में पता करना है और pcda pension Prayagraj का जो मेन वेबसाइट है वहां भी आप कर सकते हैं। और इसके अलावे आपको कई एसएमएस आ रहे होंगे। पहला एसएमएस आ चुके होंगे कि आपका बैंक से ट्रांसफर हो चुका है SPARSH में। दूसरा आ चुका होगा आपके यूजर आईडी, यूजर नेम वगैरह आ चुके होंगे, जो क्रेडिट हो रहे हैं रेगुलर ये आ चुके होंगे। और चौथा पीडीबी अगर आपने नहीं किया है तो इसके भी रिमाइंडर आ चुके होंगे। तो ये सब तो कुछ इंडिकेशन है जिससे आपको पता चल गया होगा अभी तक कि आपका माइग्रेशन हुआ या नहीं। और यह जान लीजिए, इस pcda pension SPARSH के एम्बिट में लगभग 50 ऑर्गेनाइजेशन आने वाले हैं, जिसमें प्रमुखतः आर्मी, नेवी, एयरफोर्स और डिफेंस सिविलियन, जिसमें कि लगभग 45 से भी ज्यादा ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इसके एम्बिट में आ रहे हैं। तो यह वीडियो उन सभी लोगों के लिए प्रमुख होने जा रहा है, अहम होने जा रहा है। तो मुझे उम्मीद है इस वीडियो को आप अंतिम तक देखेंगे, जिसमें हम जिक्र करेंगे कई जरूरी स्टेप्स। और अगर आपने हमारे चैनल को Living Happily को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अवश्य ही सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन पुश करें ताकि आपके SPARSH Pension की सभी ट्रेनिंग की आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और हमारे चैनल को भी जो आपको लाभ पहुंचा रहा उस चैनल को भी एक लाभ लेने का शुभ अवसर मिल सके, ताकि यह Living Happily चैनल ग्रो कर सके, एक बड़ी टीम लगा सके जो कि और ज्यादा लाभकारी वीडियो आपके लिए ला सके। तो अब हम बात करते हैं कि PCDA pension portal जो है इसमें किस तरह से पता करेंगे। तो इसका पोर्टल मैं हर वीडियो में बताते रहा हूं, https://pcdapension.nic.in कर सकते हैं या गूगल में भी जाके देख सकते हैं, जहां की आपको देखना है लॉक का साइन है या नहीं। इस तरह के आपके विंडो खुल जाएंगे, जहां राइट कॉर्नर में आप देखेंगे माइग्रेशन इनटू SPARSH, यहां आप देख पा रहे हैं चेक स्टेटस है। यहां जैसे ही चेक स्टेटस क्लिक करेंगे एक अलग किस्म का विंडो यहां खुल जाएगा, जहां की आपको Sparsh PPO number, option value और कैप्चा दिख रहे हैं। जैसे आप यहां क्लिक करेंगे SPARSH पीपीओ को, इस तरह से चार तरह के क्रेडेंशियल आपसे पूछे जाएंगे। अगर SPARSH पीपीओ आपके पास है तब तो आपको कंफर्म है ही, फिर तो कंफर्म करने की यहां आवश्यकता ही नहीं है। इससे पहले जो 12 डिजिट का ईपीपीओ नंबर था वो अगर है तो वह करें, या तो फिर आपका service number, IC number, regimental number डाल के या फिर अकाउंट नंबर डाल के यहां सेलेक्ट करें और कैप्चा डालें। जैसे आप करेंगे इस तरह के पहला ऑप्शन है कि इस तरह के विंडो खुलेंगे अगर माइग्रेशन हो गए हैं तो, और अगर नहीं माइग्रेशन हुए हैं तो not migrated आपका रॉन्ग विंडो इस तरह से दिखाएगा। तो पहला ऑप्शन यहां आप देख रहे हैं जहां की लिखा हुआ है Aadhaar number is not available, PAN number is not available और SPARSH पीपीओ लिखा हुआ will be available soon. तो यह पहला ऑप्शन आपको हो सकता है। दूसरा ऑप्शन यहां यह होगा कि पैन is not available, यानी कि यहां आधार आपका फेच हो चुका है, पैन नहीं हुआ, लेकिन SPARSH पीपीओ यहां भी नहीं आया है। तीसरा ऑप्शन है जहां की आपके आधार भी सक्सेसफुल हैं और पैन भी सक्सेसफुल फेच हो गए हैं, <coughs> लेकिन SPARSH पीपीओ यहां भी फेच नहीं हुआ है। और चौथा कंडीशन है जहां की सब कुछ सक्सेसफुल आ चुके हैं, आपके SPARSH पीपीओ भी आ गए हैं और आधार, पैन सब कुछ सक्सेसफुल दिखा रहा है। तो यहां हम चारों कंडीशन के लिए बारी बारी से आपको बताएंगे कि आपको क्या करना है। यानी कि आपकी यात्रा अगर चारों में से किसी एक कंडीशन में या पांचवा कंडीशन माइग्रेट ही नहीं हुआ, जैसा कि आप अभी तक समझ पा रहे होंगे, सभी defence, army, air force, navy और डिफेंस सिविलियन, इन चारों कैटेगरी को 31 दिसंबर तक अनुमानित सबको माइग्रेट कर दिया जाएगा। तो यह अगर जिनका माइग्रेट नहीं भी हुआ है उन्हें भी जरूरी है कि यह सब जानकारी सीख कर रहें। तो इन चारों कंडीशन जो आप देख पा रहे होंगे, इसके बाद आपको क्या करना है, तो आपको आना है pcda prayagraj का मेन जो पोर्टल है यहां पर आना है। और यहां पर आके आपको, यहां मैं दिखा रहा हूं जूम करके अपने स्क्रीन को, आप यहां देखिए, आप सबसे पहले माइग्रेशन स्टेटस चेक कर लीजिए, जैसा कि मैंने अभी बताया। आप यह काम मोबाइल से भी कर सकते हैं और यह अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप से भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अलग अलग किस्म के दिखेंगे जिस लेवल में आपका माइग्रेशन स्टेटस अभी है, अलग अलग लोगों का अलग अलग लेवल में हो सकता है। यहाँ आप देख रहे हैं किन्हीं का पैन नहीं है, किन्हीं का आधार नहीं है, किन्हीं का दोनों में से कुछ भी नहीं है, किन्हीं का कुछ भी है। इसे आप अगर मोबाइल से कर रहे हैं तो डेस्कटॉप वर्जन भी कर सकते हैं। और अगर आपका आ गया है सब कुछ, यानी कि SPARSH पीपीओ वहां दिखा रहा है, तब क्या करना है आपको इसी में 01, अगर रेगुलर पेंशनर हैं या फैमिली पेंशनर है तो 03 सफिक्स करके यहां आप आगे बढ़ जाएं। सेंड ओटीपी करेंगे, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी आप डाल दीजिए, यहां एक्नॉलेजमेंट आ गए और यहां ओके कर देंगे तो आपके आगे बढ़ेंगे। और यहां आपको पासवर्ड पहली बार चेंज करना है, या तो फिर आपको पासवर्ड नहीं आया है तो फॉरगेट पासवर्ड करके आप इस विंडो में आएंगे, जिसमें कि आपको फॉरगेट पासवर्ड में ओटीपी के द्वारा एक टेम्पोररी दे दिया जाएगा। और उसके बाद अगला स्टेप है, टेम्पोररी के बाद आप यहां से क्रैक कर सकते हैं, अपना पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं, जो कि मिनिमम 12 कैरेक्टर का होगा, स्मॉल होंगे, कैपिटल होंगे, 0 to 9 होंगे और एक सिंबल दिए जाएंगे। तो इस तरह से आपने सक्सेसफुली अपना पासवर्ड जनरेट कर लिया, क्रिएट कर लिया, जिसे कि आप अपने डायरी में सुरक्षित लिख लें। तो यह दो चीज बड़ा ही अहम होने जा रहा है। सबसे पहला आपका SPARSH username, जो कि SPARSH पीपीओ नंबर और सफिक्स बाई 01 है, और दूसरा यह पासवर्ड जो आपने अभी क्रिएट किया, या तो आया चेंज कर लिया या फिर फॉरगेट पासवर्ड करके। अब यहां जब आप आगे जाते हैं तो आपको यहां मिलेगा migrated data for your claim is presently available in read only mode। चूंकि यहां आप कुछ भी एडिट नहीं कर सकते हैं और इसी को अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो डिक्लेरेशन और एक्नॉलेजमेंट के लिए करना है। और अगर कोई समस्या है, कोई मुद्दा है, तो फिर बाद में पहले इसे सबमिट करें, तब मैनेज प्रोफाइल में जाके डिक्लेरेशन एक्नॉलेजमेंट देंगे, तब एडिट कर पाएंगे, या कुछ अगर सुधार है करना चाहते हैं तो उसको सुधार को कर सकते हैं। तो यहां आपको ओके कर देना है जैसे ही आपने सक्सेसफुली लॉगिन कर लिया। सक्सेसफुल लॉगिन होते ही आप आगे की विंडो में आ जाएंगे। आगे की विंडो यहां आप देखिए किस तरह से आ रहा है। यहां आपको जैसे ही आप सक्सेसफुली ओके कर लिए, एक्नॉलेजमेंट आएगा। जो रिफंड है यह आपसे पीडीए जो प्रीवियस बैंक होते थे यह भी लेटर ऑफ अंडरटेकिंग एनेक्सचर 1 के रूप में लेते थे, जहां की मुख्यतः वह सुनिश्चित करना चाह रहे हैं कि आपको अगर एक्सेस pension का भी क्रेडिट हो जा रहा तो उसको रिकवरी करने की उनकी शक्ति होगी और वह शक्ति आपने ही अंडरटेकिंग देके एक्नॉलेजमेंट के द्वारा दे रहे हैं। जब तक ये ओके करेंगे नहीं तो होगा नहीं। इसके बाद अगला एक्नॉलेजमेंट होगा कि अपना कंसेंट देते हैं नोटिफिकेशन के लिए। ये दोनों को क्लिक करके ओके करेंगे और यहाँ नोटिफिकेशन आपका ओटीपी आ गया, ओटीपी आप दे दीजिए, ओटीपी सक्सेसफुल हो गया। यह सब डेमो आपको मैं जूम करके दिखा रहा हूं। जैसे फिर दूसरा ओटीपी आ गया, यहाँ ओटीपी इंटर करके प्रोसीड कर लीजिए ताकि यह सब कंफर्म हो गया। जो आपने लेटर ऑफ अंडरटेकिंग दिया ये सब कंफर्म हो गया और यहाँ ओके कर दीजिए। ओके करते ही आपका डाटा सबमिटेड हो गया सक्सेसफुली और फर्दर प्रोसेसिंग के लिए आप तैयार हैं। अगर कोई समस्या है तो उसके लिए आपको आगे बढ़ना है और यहाँ ओके करते ही आप लॉग आउट हो जाएंगे। अब फिर से लॉगिन करने के लिए अगेन आपको SPARSH के पोर्टल में जाके फिर से लॉगिन करना है और लॉगिन करेंगे तब आपसे आधार नंबर पूछा जाएगा। Your Aadhaar number is not registered, अगर वहां सक्सेसफुली नहीं आया है तो इस तरह का विंडो आएगा। मैंने 4 कंडीशन बताया, तो अगर जिनका चारों कंप्लीट है यानी कि सब कुछ फेच हो रहे हैं तब उनको समस्या नहीं आएगा, लेकिन जिनका आधार नहीं है, पैन नहीं है, तो उनके लिए यह स्टेप करना जरूरी है। आप आधार नंबर दीजिए, यस कीजिए, सबमिट कीजिए, फिर से ओटीपी आएगा या तो फिर यहाँ डेमोग्राफी फेल आ सकते हैं या पास भी हो सकते हैं। अब डेमोग्राफी फेल ही क्यों होता है? कुछ ना कुछ डिस्क्रिपेंसी है, यानी कि आपके पीपीओ में, ओरिजिनल पीपीओ में, यानी कि आपके सर्विस रिकॉर्ड में कुछ नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, और अब जो आपने aadhar card बनाया उसमें कुछ और नाम है, या कुछ सीक्वेंस भी चेंज हो सकता है, कुमार पहले बाद में कुमार, या सरनेम आपने जोड़ लिया, सरनेम नहीं रखा, इस तरह की कई तरह की डिस्क्रिपेंसी हो सकती है। अगर कुछ भी डिस्क्रिपेंसी है तो इस तरह का चाइल्ड विंडो पॉपअप होगा, आधार डेमोग्राफी वैलिडेशन फेल्ड, यानी कि कुछ ना कुछ डाटा है, 5 तरह के डाटा, इसमें से एक भी तरह के डाटा अगर फेल हो रहे हैं तो इस तरह से डेमोग्राफी फेल हो जाएंगे। अब इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा अगर डेमोग्राफी फेल हो रहा, चूंकि आप आधार जब तक यहां सबमिट कर नहीं पाएंगे तब तक पैन भी नहीं कर सकते हैं। पैन करने के लिए भी पहले आधार को सक्सेसफुली फेच करवाना जरूरी है, और पैन करने के लिए आप जब आधार सबसे पहले सक्सेसफुल कर लें और तब पैन नंबर डालें और पैन कार्ड का स्कैन कॉपी अपने सिस्टम में ही मोबाइल में रेडी रहें, वहां से ब्राउज करके इसे अपलोड कर दें और कुछ ही समय में आपको सक्सेसफुली पैन अपलोडेड करके मैसेज भी आ जाएगा। तो इस तरह से आप आधार पैन कर सकते हैं।
बशर्ते आपके आधार में बिल्कुल प्यूरिफाइड है। लेकिन अगर आप डेमोग्राफी फेल हो रहा है तो यहाँ SPARSH के साइट में आप कुछ नहीं कर सकते हैं। तब आपके लिए क्या करना है मैं आगे के स्टेप में बता रहा हूं कि बार बार डेमोग्राफी फेल ही आ रहा तो क्या करना है। तो आपके लिए यहाँ पीडीबी आप आगे जाएंगे, इस तरह से पीडीबी करना होता है। पीडीबी में भी आपको डेमोग्राफी फेल ही आएगा। तब आपको यहाँ माई आधार के वेबसाइट में, ऑफिशियल वेबसाइट में जाना है। यहाँ जाके अपने आधार में क्या प्रॉब्लम है, चाहे नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, जेंडर है, एड्रेस है, जो भी आप अपडेट करना चाहते हैं ये सब आप अपडेट कर सकते हैं। मोबाइल नंबर भी अपडेट कर सकते हैं, उसके लिए थोड़ा लंबा प्रोसीजर होता है, अपॉइंटमेंट लेना होता है, घर आते हैं तब होता है। इस तरह से जो भी समस्या है आपके aadhar card में उसे प्यूरिफाई कर लें। आप अपने ओरिजिनल पीपीओ के हिसाब से एक एक लेटर अक्षरशः आपका सेम होना चाहिए, तभी यह कर पाएंगे। यहाँ आपको 50 रुपया का पेमेंट भी करना पड़ेगा। 50 रुपया के पेमेंट से करके आपके सक्सेसफुली यहाँ आधार अपडेट हो जाएंगे। 3 से 4 दिन के अंदर मैसेज भी आ जाएंगे। तो अब अगर आपने अपने आधार को प्यूरिफाई कर लिया, तब जाके 7 दिन के अंदर आधार प्यूरिफाई करने के बाद पीपीओ के जैसा नाम ही आ गया, तब जाके आप फिर से यहां पीडीबी करने के लिए जाइए, sparsh portal में जाके आप फिर से लॉगिन करें और फिर जाके देखें आपका सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएगा और aadhar card भी कनेक्ट हो जाएगा, लिंक हो जाएगा। तो ये सब अगर आप काम कर लेते हैं तो आपकी यात्रा सचमुच सुगम हो जाएगी। और हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट नहीं किए हैं तो अवश्य ही कर लें, ताकि आपके तरह ही इस चैनल को भी ग्रो करने का अवसर मिले। और मुझे उम्मीद है यह वीडियो आप सबों के लिए, चाहे आप army, navy, air force, defence, civilian किसी के लिए हो, तो अगर आपका माइग्रेट हो चुका है, कई लोगों का माइग्रेट हो चुका है, will be available soon, will be available soon ही आ रहा, कुछ दिन तक इंतजार करें क्योंकि pcda team अभी माइग्रेशन में ही बिजी है, अभी आईडी क्रिएट नहीं किए हैं, यूजर आईडी। तो आप यह सब होमवर्क जरूर करके रखें। आप अभी अगर आपके पास समय है, आपको मालूम हो चुका है कि डिफरेंस है, तो आप अभी अपने आधार को प्यूरिफाई करके रख लें और यह सब काम कर लेते हैं तो मुझे पूरी उम्मीद है आपकी यात्रा बिल्कुल ही सुगम रहेगी। और इसी दिशा में मैं निरंतर काम करते रहा हूं, आप सबों को एजुकेट करते रहा हूं और यह वीडियो बहुत ही यूजफुल रहा होगा। मुझे उम्मीद है आप सब इसका लाभ उठाएंगे और अपने जो SPARSH Pension की यात्रा है इसे आप सुगम बनाएंगे। ढेर सारी शुभकामनाएं आप सबों को। आप हमारे साथ अपने जीवन का बहुमूल्य समय देते हैं, इसके लिए दिल की गहराइयों से नरेंद्र कुमार वेलनेस कंसल्टेंट की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलता हूं नए वीडियो में। तो यह मेरा 14वां एपिसोड है SPARSH पेंशनर ट्रेनिंग के लिए। धन्यवाद।